Pregnancy के दौरान गर्भवती महिलाओं में काफ़ी सारे हार्मोनल चेंजेस होते हैं और कुछ लक्षण भी नज़र आते हैं। उन्हीं लक्षणों को देखकर बताया जाता है, आइडिया लगाया जाता है कि गर्भ में लड़का है या लड़की है। आज के इस वीडियो में मैं तीन बदलावों के बारे में बताऊंगी जो Pregnancy में अगर आपको नज़र आते हैं तो इससे आप पता लगा सकते हैं कि आपने बेबी बॉय कंसीव किया है। तो Pregnancy के शुरुआती दौर में भ्रूण का विकास हो रहा होता है, जिसकी वजह से महिलाओं को पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द महसूस होने लगता है और ये दर्द Pregnancy के तीनों तिमाही में ही रहता है। जैसे जैसे भ्रूण का आकार बढ़ता है वैसे वैसे गर्भाशय का आकार भी बढ़ने लगता है, जिसके कारण शरीर में और भी कई अंगों में दबाव पड़ने लगता है, जैसे कि पीठ के निचले हिस्से में दर्द और कमर में दर्द, पैरों में दर्द होता है। Pregnancy के दौरान जब आपका वजन बढ़ता है तो इसका असर रीढ़ की हड्डी पर पड़ता है, जिससे आपको पीठ और कमर के निचले हिस्से में दर्द महसूस होता है। इसके अलावा Pregnancy के दौरान आपके शरीर में रिलैक्सिन हार्मोन बनता है जो जोड़ों को ढीला करता है, जिससे कमर दर्द, पैरों में दर्द की समस्या हो जाती है। अब ऐसा क्यों होता है ये तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन बुजुर्गों द्वारा ऐसा बताया जाता है कि अगर प्रेग्नेंट महिला को पीठ में, कमर में, पैरों में दर्द की समस्या पूरे Pregnancy में बने रहे तो ऐसे में गर्भ में लड़का होता है। तो चलिए दूसरे बदलाव के बारे में जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि Pregnancy के दौरान आपकी त्वचा पहले के मुकाबले अधिक काली पड़ गई होगी, तो ऐसा क्यों होता है? तो मेलास्मा गर्भावस्था के दौरान हार्मोनल परिवर्तनों के कारण उत्पन्न हो सकता है, जो शरीर के द्वारा उत्पन्न करने वाले मेलेनिन की मात्रा में वृद्धि को अधिक उत्तेजित करता है। मेलेनिन एक ऐसा प्राकृतिक पदार्थ है जो बालों, त्वचा और आंखों को रंग देता है। तो ये थे कारण। लेकिन ऐसा कहा जाता है कि Pregnancy में आपके बाल अत्यधिक काले हो गए हैं और त्वचा भी काली पड़ने लगी है तो गर्भ में पलने वाला शिशु एक लड़का होगा। ये भी माना जाता है कि पेट पर बनने वाली नाभि लाइन, नाभि बटन, गर्दन, निप्पल्स का कलर भी अगर काला होने लग गया है तो ये भी गर्भ में लड़का होने के ही लक्षण होते हैं। चलिए तीसरे लक्षण के बारे में जान लेते हैं। तो वो है आपके निचले हिस्से में दर्द होना। तो गर्भाशय में फैलाव आने के कारण उसके आसपास की मांसपेशियों में और आपके प्राइवेट पार्ट पर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ता है, जिससे आपको प्राइवेट पार्ट में दर्द होता है। लेकिन इससे आपको घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये Pregnancy के सामान्य लक्षणों में से एक है जिसका अनुभव हर गर्भवती महिला करती। लेकिन अगर आपको Pregnancy में कोई भी समस्या बहुत ज़्यादा हो जिसे आप सहन नहीं कर पाती हैं तो एक बार डॉक्टर से मिलकर उनको ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स, प्राइवेट पार्ट में दर्द क्यों होता है ये तो आपने जाना। चलिए जानते हैं कि क्या इसे जेंडर प्रेडिक्शन किया जा सकता है। तो ऐसा कहा जाता है कि अगर गर्भवती महिला को Pregnancy के शुरुआत से ही हल्का फुल्का दर्द बना रहता है तो ये गर्भ में लड़का होने के बहुत ही सटीक लक्षण माने जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थे वो तीन लक्षण जो अगर Pregnancy के दौरान आप में नज़र आते हैं तो इससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि आपने बेबी बॉय कंसीव किया है या फिर बेबी गर्ल कंसीव किया है। लेकिन इनका कोई भी साइंटिफिक आधार नहीं है, ये बस लोगों के द्वारा बताई गई बातें हैं, सुनी सुनाई बातें हैं, इसे हंड्रेड परसेंट श्योर बिल्कुल भी ना माने। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।